हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आया है कि क्या जितनी बार हम लिख रहे हैं हमें ये मॉडल साथ में मिलेगा? नहीं, हमें तो बस अभी ये समझना है कि ये है तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, ऐसे भी लिखा जा सकता है। पूछेगा क्या वो अगला पॉइंट है, अभी तो कुछ मत सोचो, बस हाँ कैसे लिख रहे हैं ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट टास्क है। तो मैंने ये चारों एक ही कंपाउंड है, ये हमें पता चल गया कि ये एक ही कंपाउंड है, लेकिन थोड़ा डिफिकल्ट था तो हमने फिशर प्रोजेक्शंस को लेने की कोशिश की। ये फिशर क्या है और कैसे सोचता है। तो फिशर रिप्रेजेंटेशन, फिशर रिप्रेजेंटेशन कैसे बोलता है फिशर? देखिए पहले तो आप फिशर को समझे कि है क्या ये। ये कहता है कि आपका मॉलिक्यूल है तो टेट्राहेड्रल, मैंने कहा हाँ ठीक है। आप टेट्राहेड्रल को इस तरह से पकड़े कि आपके, मैंने कहा हाँ आपके, आगे बोलो। उसने कहा ऐसे पकड़ो कि आपको मॉलिक्यूल, मैंने कहा हाँ आगे बोलो। उसने कहा ऐसे करिए कि आपको जो सॉलिड और डैश है, ध्यान से सुनना, मैंने कहा सॉलिड और डैश कैसे, वो आपको आपकी तरफ दिखाई दे। मैंने कहा नहीं समझ में आया आपने क्या बोल दिया इतनी जल्दी। उसने कहा जैसे ये मॉलिक्यूल है, मैंने कहा कैसे, जैसे ये वाला है, इसमें व्हाइट ऊपर होगा और पिंक प्लेन में, बिल्कुल हाँ। मैंने कहा ये बिल्कुल है, व्हाइट ऊपर है और पिंक मेरी तरफ है, तो आप इधर से नहीं देख सकते। मैंने कहा क्यों नहीं देख सकते? उसने कहा नहीं देख सकते, आप उधर से देखो जिधर से आपको सॉलिड डैश दिखाई दे। तो मैंने कहा मुझे तो हर तरफ से दिखाई दे रहे सॉलिड डैश। नहीं, ऐसे देखो कि सॉलिड डैश आपको बीच से कटते हुए दिखाई दे, बीच से कटते हुए दिखाई दे। मॉलिक्यूल ऐसे पकड़ो लेकिन सॉलिड डैश आपको बीच से कटते हुए दिखाई दे, सामने है तो। मैंने कहा मुझे इधर से भी बीच से कटते दिखाई दे रहे, इधर से भी दिखते हैं। उन्होंने कहा अब आप समझ में आया, बीच से कटते हुए के साथ आपको सॉलिड डैश पहले किधर से नजर आ रहे हैं वो है। मैंने कहा पहले तो मुझे इधर से देखने पे मिल रहा है, भिड़ते ही पहले इधर से सॉलिड डैश इधर से आएगा, इधर से दूर आएगा, इधर से पहले व्हाइट और पिंक आएगा, जबकि इधर से देखेंगे तो ब्लू और ग्रीन पहले आएगा। तो उसने कह दिया बस। तो अब चार तरह से देख सकते थे, इधर से देख सकते थे, इधर से देख सकते थे, पीछे से देख सकते थे और इधर से देख सकते थे। तो ये वाला लॉक करो, अगर आपने इसके अलावा कहीं और से देखा तो आपसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है। मैंने कहा अब समझ में आया। तो इस मॉलिक्यूल को कहां से देखेंगे हम? इस तरफ से। मैंने उससे हाथों हाथ पूछ लिया, भाई आपने कहा ये पिंक और ऐसे, मैं ऐसे देखूंगा। मैंने कहा हाँ यही सही है तरीका, बोलो हाँ या ना। मैंने कहा मैं ऐसे देखूं या उल्टा करके देखूं? उसने कहा कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप उल्टा देखो या यूं देखो, दोनों सही है। मैंने कहा दोनों सही है। उसने कहा हाँ। मैंने कहा कोई गलत तो नहीं होगा? उसने कहा नहीं बिल्कुल सही है, दोनों सही है व्यू। मतलब कुल मिला के अगर ये व्हाइट है, और ये इस तरफ क्या है, पिंक, डैश ब्लू, मैंने, और ये क्या है, सॉलिड ग्रीन। आप चाहो तो अपनी, ये आपकी प्यारी प्यारी आंखें हैं, आप ऐसे देखो। मैंने कहा ठीक है। और अगर आप चाहो वही सॉलिड है और आप योगा करते हो दिन रात, उल्टे बैठे रहते हो, तो पिंक और व्हाइट आप ऐसे देखो, इस बार आप ऐसे देखो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन देखते वक्त आपके दिमाग में एक ही चीज आनी चाहिए, जो सॉलिड डैश है वो आपको पहले दिखाई दे और बीच से कटते हुए दिखाई दे। आप बीच से, मैंने कहा हाँ, इसको भी बीच से कटता हुआ दिखाई देगा, बिल्कुल ऐसा लगेगा बीच से कट रहा है व्हाइट, और, और इसको भी दिखाई देगा। उसने कहा बस हो गया। यही तो फिशर कहता है, ये भी सही है और ये भी सही है। समझ में आया? मैंने कहा इसको कैसे दिखाई देगा? मैंने कहा इसको जब ये देखेगा तो इसको पता है कैसा दिखाई देगा। एक बार व्यू देखते हैं, इसको पता है कैसा दिखाई देगा, डब्ल्यू ऊपर दिखाई देगा और पी नीचे दिखाई देगा। डब्ल्यू ऊपर दिखाई देगा, पी नीचे दिखाई देगा, जी इसको राइट में दिखाई देगा और बी इसको लेफ्ट में दिखाई देगा। मैंने कहा सही है यार, सामने दिख रहा है डब्ल्यू ऊपर, पी नीचे, जी राइट में और बी नीचे। तो ये आपका इसका रिप्रेजेंटेशन हो गया। मैंने कहा जब उल्टा देखेगा तो कैसा दिखाई देगा? उसने कहा जब ये आदमी उल्टा है तो इसको क्या दिखाई देगा, पी ऊपर दिखाई देगा और क्या दिखाई देगा, पी ऊपर दिखाई देगा तो डब्ल्यू कहां दिखाई देगा, नीचे। सही है। फिर ये तो उल्टा करके दिखाई दे रहा है, तो इसको यहां पर जी इस तरफ दिखाई देगा लेफ्ट में और बी यहां पर क्या दिखाई देगा, राइट में। तो क्योंकि ये एक ही मॉलिक्यूल है और ये भी सही है, ये भी सही है, तो ये एक ही कंपाउंड है, यानी कि समझ में आ रहा है, ये एक ही कंपाउंड है, मैंने अभी दूसरा कंपाउंड लिया ही नहीं इसका। कोई डाउट? ये भी इसका फिशर है और ये भी इसका फिशर है, तो अपने आप बाद में रूल बन जाएंगे। तो आपने क्या रूल बनाया सॉलिड को डैश में रिप्रेजेंट करने का? पहला पॉइंट, आपको इस तरह से देखना है कि जो सॉलिड और डैश है वो आपको थिन लाइन वाले एटम के कंपेयर में, प्लेन लाइन वाले एटम के कंपेयर में पहले दिखाई दे और बीच में से कटते हुए दिखाई दे, मतलब उनकी जो बीच की डिस्टेंस है वो कटती हुई दिखाई दे।
आ गई बात समझ में? मैं फिशर को बिल्कुल मान गया और उसकी लैंग्वेज को इजी कर दिया। वो बहुत बेकार लैंग्वेज यूज करते हैं, मैंने अच्छी लैंग्वेज यूज कर दी। देखने का रूल, तो आप देखने का रूल वापस लिखेंगे मेरे साथ। क्या लिखेंगे पहला रूल? देखते वक्त, चलिए मैं ही लिख देता हूं। रूल नंबर वन, देखने का रूल फर्स्ट, इस तरह से देखें, मैं हिंदी में लिख रहा हूं, इस तरह से देखें कि सॉलिड डैश नजदीक दिखे, सॉलिड डैश एटम पास दिखे और बीच, दोनों के बीच में देखें, दोनों के बीच में देखें। पूरा क्लियर हो गया आपका कंसेप्ट, सही है। तो मैंने कहा यार इससे इजी तो कुछ हो ही नहीं सकता। सॉलिड डैश एक सेकंड में सॉलिड डैश हो गया। मैंने कहा फिर इसका रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, तो आप मुझे बताएं, इसको भी हम कर सकते हैं।